बच्चों, आज हम कक्षा सातवीं में हिंदी विषय को लेकर मोटर बैलगाड़ी का संवाद, इस पाठ का वार्तालाप रूपी अध्ययन करेंगे। मोटर, सामने से हट नहीं रही हो, हॉर्न दे रही हूँ, फिर भी सुनती ही नहीं हो। बैलगाड़ी कहती है, हट तो गई, अब और कितना हटूं, सड़क खाली पड़ी है, निकल जाओ न, व्यर्थ आकड़ती क्यों हो? तो मोटर मोटर कहती है, छोटा मुंह और इतनी बड़ी बात, अपनी हैसियत तो देखो, कहाँ तुम और कहाँ मैं। मोटर गाड़ी क्या करती है, <coughs> अपने चिकनी चुपड़ी रूप को देखकर रौब दिखाना चाहती है बैलगाड़ी के ऊपर। मोटर गाड़ी, छोटा मुंह और इतनी बड़ी बात, अपनी हैसियत तो देखो, कहाँ तुम और कहाँ मैं। तो बैलगाड़ी कहती है, मैं अपनी हैसियत अच्छी तरह जानती हूँ और तुम्हारी भी। तुम चिकनी चुपड़ी हो, मैं खुरदरी हूँ। तुम सुंदर हो, चिकनी चुपड़ी हो और मैं खुरदरी हूँ। खुरदरी यानी ओबड़ दोबड़, हम्म, लकड़ी से बनी हुई वस्तु होती है ना वैसे, और गाड़ी में फर्क होता है ना वैसा। तुम तेज दौड़ती हो, हॉर्न देती चलती हो, मैं धीरे धीरे चलती हूँ। वो कहती है, मैं अपनी हैसियत में ही हूँ। तुम तेज दौड़ती हो तो मैं धीरे धीरे चलती हूँ। तुम हॉर्न देती हो तो मैं चू चरचर चूर चरचर ऐसी आवाज़ करती हूँ। तुम्हारा दाम अधिक है, मेरा कम है। तुम लोहे की बनी हो, मैं शरीर लकड़ी का, मेरा शरीर लकड़ी का बना है। सवारी तुम भी ढोती हो, ढोती यानी लेकर जाना, और मैं भी ढोती हूँ। तुम अमीरों की लाडली हो, मैं गरीबों की। काम दोनों का एक ही करती है, काम दोनों एक ही करती है, फिर तुम्हारा मुंह बड़ा क्यों और मेरा छोटा क्यों? जाओ अपना रास्ता नापो। ऐसी बैलगाड़ी मोटर गाड़ी को कहती है, अपना अपना रास्ता नापो, जाओ। तुम भी बड़ी हो और मैं भी, तुम छोटी बड़ी ऐसा क्यों कह रही हो? जाओ अपना रास्ता नापो, नापो यानी अपने अपने रास्ते से जाओ। मेरा मुंह, मेरे मुंह न लगो। मोटर, मुंह लगी भी तो तुम मेरा क्या बिगाड़ लेगी? देखो मोटर गुस्से में आती है और कहती है, मुंह लगी भी तो तुम मेरा क्या बिगाड़ लोगी? मैं तुमसे हर बात में श्रेष्ठ हूँ, रंग रूप में, चाल में, सज धज में, बनावट में तुम्हारा मेरा मुकाबला नहीं कर सकती, तुम मेरा मुकाबला नहीं कर सकती। दो चार घंटे की यात्रा तो तुम कई दिनों में तय करती हो और तुम्हारी यात्रा अपनी किस्मत पर करने वाले रोते होंगे। तुम कच्ची सड़क पर ही चलने लायक हो, पक्की सड़क तो मेरे लिए है। मैं रानी की तरह जीवन बिताती हूँ। मेरी सफाई के लिए, नहलाने धुलाने के लिए नौकर लगे रहते हैं। तुम्हारी हैसियत ऐसी है क्या? ऐसा मोटर गाड़ी अपने रूप रंग को, घमंड को लेकर, अपनी रफ्तार को लेकर, अपनी गति को लेकर, अपने नहलाले धुलाले के लिए लेकर अमीरों का रोब दिखाना चाहती है मोटर गाड़ी किसके ऊपर? बैलगाड़ी के ऊपर। और कहते हैं तुम्हारी हैसियत है उसी के हैसियत में तुम रहो। आगे बैलगाड़ी, वाह री रानी, तुम अपने गुण ही गुण देखती हो, दोषों पर विचार नहीं करती। तो आप बैलगाड़ी क्या करती है? मोटर गाड़ी के दोष उसे बताना चाहती है। तुम्हें चलने के लिए सीधी और तारकोल बिछी सड़क चाहिए। तारकोल यानी तारकोल सड़क यानी डामरी सड़क जिसे हम मराठी में कहते हैं। खड़ी और चूना तार तारकोल से बना हुआ सड़क। जहाँ वह न हो वहाँ तुम हिल भी नहीं सकती, जबकि मैं कैसे भी दुर्गम मार्ग पर सरपट दौड़ लगा सकती हूँ। माना कि तुम लंबी यात्राएं कम समय में पूरी कर लेती हो, किंतु अपनी भागदौड़ में किसी पेड़ से टकरा गई या खंदक में गिर गई पड़ी तो उस समय तुम ही अपने जीवन से हाथ नहीं धोती। तुम्हारे साथ तुम्हारे यात्री भी सीधे परलोक सिधार जाते हैं। देखो क्या करते हैं बैलगाड़ी, तुम हैसियत में रहो और तुम्हारी जो कमियां हैं उसके ऊपर विचार करते हुए उसे कहती है तुम सार तारकोल की सड़क पर ही चलती हो, ओबड़ दोबड़ जमीन पर नहीं चलती। तुम्हारी गति जरूर है, लेकिन उस गति के माध्यम से किससे टकरा गई तो तुम भी और तुम्हारे गाड़ी में बैठे सभी लोग क्या होते हैं? परलोक सुधारते हैं, यानी मरते हैं। जब तुम्हारी मशीन फेल हो जाती है और तुम अपने स्थान से टस से मस्त भी नहीं होती, तुम्हारी मशीन फेल हो जाती है तो तुम हिल भी नहीं सकती, तब क्या तुम्हारे यात्री अपनी किस्मत पर हंसते हैं? तब तुम्हारी मदद के लिए मेरी सेवाएं ली जाती है। मैं ही तुम्हें खींचकर कारखाने या वर्कशॉप तक पहुंचाती हूँ। पर कभी तुमने मेरी सहायता की है? तुम्हारे पास दास दासियाँ है, मेरे सेवक मेरे बैल है, वे मुझे खींचते हैं और मेरे मालिक का खेत जोतते हैं, यानी खेत में काम करते हैं। मेरे मालिक खेतों में खाद फैलाते हैं, वे मुझे खींचते हैं। मेरे मालिक का खेत जोतते हैं, मेरे मालिक के खेतों में खाद फैलाते हैं और समय पड़ने पर बोझ भी मैं ढोती हूँ। तुम दौड़ती हो तो अपने पीछे इतना धुआं और धूल उड़ाती हो कि पैदल चलने वाले यात्री अपने हाथ से अपनी नाक बंद कर लेते हैं। क्या यही है रानी की चाल का नमूना? इस तरह से बैलगाड़ी क्या करती है, मोटर गाड़ी को कहकर संवादों के माध्यम से उसे बताना था कि तुम्हारे गुण जितने हैं उससे कई ज़्यादा दोष भी है। तो मोटर आगे कहती है, चुप रहो, अधिक डींगे न हाको, यानी अधिक बड़बड़ मत करो। तुम हो दरिद्रों की साथीन। देखो कितना गुस्सा आता है मोटर गाड़ी को, वो कहती है उसे, तुम दरिद्रों की साथीन, यानी तुम जो अमीर नहीं है, गरीब लोग हैं उनकी साथ देती हो, साथिन हो। यदि मुझे खींचकर कारखाने तक पहुंचा हो तो क्या मजदूरी नहीं लेती? मैं किसी का एहसान नहीं लेती। धुआं तब छोड़ती हूँ जब मेरे समय पर मेरी देखरेख सर्विसिंग नहीं होती। तो मोटर गाड़ी कहती है समय पर सर्विसिंग न होने से मैं धुआं छोड़ती हूँ, कभी भी नहीं। देहातों से मुझे चिढ़ है, देहात यानी ग्रामीण इलाके से मुझे चिढ़ है। मैं नगरों की शोभा हूँ, संयुक्त राज्य अमेरिका में मेरा जन्म हुआ है। देखो अपने बारे में बात कहते हुए वो कहती है संयुक्त राज्य में मेरा जन्म हुआ है, मैं ऐसी वैसी नहीं हूँ। इस तरह से बड़े बड़े संवाद करते हुए मोटर गाड़ी अपनी शान के बारे में बैलगाड़ी को बताती है। यहाँ पर रुकते हैं हम, धन्यवाद।